दार जिले में करोना की दूसी लेर के कमजोर हो जाने के बाद लाग पूरी तरह कुछ शर्थों पर हटा लिया गया इसके बाद भी बाजारों में नहीं लोटी रोना रहीवार को लगने वाला साप्ताइक हाट बाजार रहा सुनसान बहुरा बाकल के व्यापारियों ने स्वेच्चा से रहीवार को बंद रखने का लिया निर्णे बंद रहा बहुरा बाजार जिले में करोना पुरी तरह समापत नहीं हुआ है लेकिन जन्ता के साथ साथ प्रशासन भी लापरवा नजर आ रहा है लोग बिना मास्क के बाज़ारों में गुम रहे हैं व्यापारी भी नहीं कर रहे है कोविड नीमो का पालन लापरवा ही कहीं भारी न पढ़ जाए धार जिले में टोटल लोग डाउन लगाया गया था इस दोरान प्रशासन ने सकती दिखाते विए बिना मास्क गुमने वालों पर चलानी कारवाही व खुली जेल में बेजने की कारवाही की थी लेकिन लोग डाउन खुलने के बाद प्रशासन वज़्यंता दोनों ही सब्जी विक्रेता पुनम बाई के अनुसार लोग बीमारी के भाई से अब तक नहीं उबर पाए हैं लोग अब भी भीड बार से बच रहे हैं जिसके परिणाम सवरुप साप्ताइक खार्ट में सब्जी वगेर खरीदने वालों की भीड नहीं दिखी यही कहना परचूल व् यहल रहती है कुछ बाजारोंपरयों में भी रोनक नहीं दbook हैं लोग इतने बेपरवा हो गई कि बिना मास्क लगाई बाजारों में गुम्भर रहे तक हैं नके मगर जब बाजारों में भीड भार बढर रही है तब प्रशासन सड़क पर कहीं नजर नहीं आ रहा है घोड़ा चोपाटी पर कुछ समय के लिए जरूर चालानी कारवाही करते दिखे इसका कहा कहीं बड़ी खामियाजा चंता को न उठाना पड़ जाए यह प्रशासन को सोचना होगा क्योंकि धार में अभी करोना पूरी त समाप्त नहीं हुआ एक दो पॉजिटिव मरीज आई दिन मिल रहे हैं जो चिंता का विशय हैं भारती निजिस के लिए दार से साबिर खान एफेम की रिपोर्ट कि दंदा कमजोर चल रहे हैं अच्छा बजानी बहरा रहा है अच्छा बजार भराई लोगों आज चासा को अमारे दंदे चले तो एगिया थो प्रचानल heh यही बारी का बिमारी करन देको अधि दर्ते इस ले नी हाँ है अपनसे बेगा और अठेजरे ऋचा यही र蓬्सांटिशन यहाः мин और लोग मैंनम subscribe now to most exciting channel ever